Welcome everyone. आज हम लोग देखेंगे Ancient History में mauryan dynasty का MCQ। इससे पहले हम लोग ने mauryan dynasty के तीन पार्ट कर लिए थे, जिसमें हम लोग ने देखा था mauryan dynasty, मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन और अशोकन रॉक और पिलर एडिक्ट। तो उसके बारे में ही आज हम लोग MCQ करेंगे जो कि है mauryan dynasty. तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, the founder of the Mauryan dynasty was. Option A है आपका chandragupta maurya, ऑप्शन बी है अशोका, ऑप्शन सी है आपका bindusara या फिर ऑप्शन डी है कुमार गुप्ता। मौर्य राजवंश के शासक थे। ऑप्शन ए है आपका chandragupta maurya, ऑप्शन बी है आपका अशोका, ऑप्शन सी है आपका bindusara या फिर ऑप्शन डी है कुमार गुप्ता। तो फिर आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए chandragupta maurya. chandragupta maurya के बारे में अगर बात की जाए तो उनका रूल चला था 321 से लेके 297 बीसी तक। chandragupta maurya के जो टीचर थे वो थे आपके कौटिल्य, जिन्हें हम लोग फेमसली Chanakya के नाम से जानते हैं। और अगर ग्रीक से देखा जाए, जो ग्रीक स्कॉलर्स थे उन्होंने उनको नाम दिया था सैंड्रोकोटस। सैंड्रोकोटस। और chandragupta maurya ने किनको हरा के स्टार्ट किया था mauryan empire? तो उन्होंने हराया था आपके नंदा डायनेस्टी को। नंदा डायनेस्टी को हरा के उन्होंने स्टार्ट किया था mauryan dynasty. Who wrote Arthashastra? Option A है आपका विशाखा दत्ता, ऑप्शन बी है आपका कौटिल्य, ऑप्शन सी है megasthenese या फिर ऑप्शन डी है हरिसेना। अर्थशास्त्र किसने लिखा था? ऑप्शन ए है विशाखा दत्ता, ऑप्शन बी है कौटिल्य, ऑप्शन सी है आपका megasthenese या फिर ऑप्शन डी है आपका हरिसेना। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कौटिल्य ने लिखा था, कौटिल्य या फिर Chanakya ने लिखा था अर्थशास्त्र। अगर megasthenese की बात की जाए, megasthenese ने लिखा था इंडिका। विशाखा दत्ता की बात की जाए, विशाखा दत्ता ने लिखा था मुद्रा रक्षा, मुद्रा रक्षा। और हरिसेना की अगर बात की जाए तो हरिसेना ने लिखा था आपका प्रयाग प्रशस्ति।
पहले अगर विशाखा दत्ता की बात की जाए तो उन्होंने लिखा था मुद्रा रक्षा, जो कि उन्होंने लिखा था during the time of Chandragupta Maurya. इसमें ये लिखा हुआ है कि chandragupta maurya ने कैसे आपके नंदा डायनेस्टी को हराया था और आपका mauryan dynasty स्टार्ट किया था। megasthenese की बात की जाए तो megasthenese ने लिखा था आपके इंडिका, जो कि था आपका chandragupta maurya के टाइम पे ही। इसमें उन्होंने लिखा था मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलता था और chandragupta maurya ने अपने लाइफ में क्या-क्या अचीव किया था। हरिसेना ने जो लिखा था प्रयाग प्रशस्ति, ये लिखा था आपके समुद्रगुप्ता के टाइम पे। समुद्रगुप्ता उन्होंने ये लिखा था कि समुद्रगुप्ता ने कौन-कौन सी लड़ाई की और किसमें जीत पाई थी, ये सब लिखा हुआ था प्रयाग प्रशस्ति में। और किसने लिखा था तो आपके लिखा था हरिसेना ने। Who was the author of Indica? Option A Kautilya, option B Seleucus, option D Megasthenes या फिर ऑप्शन डी फाहिन। इंडिका के लेखक कौन थे? Option A Kautilya, option B Seleucus, option C हो गई यहाँ पर megasthenese या फिर ऑप्शन डी फाहिन। आपका सही आंसर होगा option C Megasthenes. Who humiliated Kautilya? Option A है नंदा, ऑप्शन बी है मौर्य, ऑप्शन सी है बुद्धिस्ट या फिर ऑप्शन डी है कुषांस। कौटिल्य को किसने अपमानित किया? ऑप्शन ए है नंदा डायनेस्टी, ऑप्शन बी है मौर्यन, ऑप्शन सी है बुद्धिस्ट या फिर ऑप्शन डी है कुषाण। इसका सही आंसर होगा नंदा। अगर नंदा डायनेस्टी की बात की जाए, जो आखिरी राजा थे जिन्होंने कौटिल्य को इंसल्ट किया था वो थे आपके धनानंद। धनानंद ने आपका इंसल्ट किया था कौटिल्य को या फिर Chanakya को, और फिर Chanakya ने जाके बाद में chandragupta maurya को ट्रेन किया था, उन्हें राजतंत्र के बारे में सिखाया था और फिर स्टार्ट हुआ था आपके नंदा डायनेस्टी के धनानंद को हटा के स्टार्ट हुआ आपका mauryan dynasty. Ashoka invaded Kalinga in option A है 251 बीसी, ऑप्शन बी है 260 बीसी, ऑप्शन सी है 271 बीसी या फिर ऑप्शन डी है आपका 281 बीसी। ये बीबीसी तो नहीं होगा, ये होगा बीसी। अशोका ने कलिंगा पर आक्रमण किया। ऑप्शन ए है 251 बीसी, ऑप्शन बी है 260 बीसी, ऑप्शन सी होगा 271 बीसी या फिर ऑप्शन डी 281 बीसी। तो आपका सही आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन बी। अगर कलिंगा की बात की जाए, कलिंगा में अशोका का जो लड़ाई हुआ था वो हुआ था 261 बीसी में।
ये कलिंगा का लड़ाई होने के बाद उन्होंने बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लिया था। लड़ाई छोड़ के उन्होंने अशोका ने बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लिया था। और ये कहाँ पर लिखा हुआ है कलिंगा लड़ाई के बारे में? तो फिर हमारे मतलब अशोका के जो थर्टीन रॉक एडिक्ट है उसमें लिखा हुआ है अबाउट द कलिंगा वॉर, और उन्होंने बुद्धिज्म एक्सेप्ट कर लिया था। ये आप देख सकते हैं कि डेट थोड़ा चेंज भी आप लोगों को एग्जाम में दे सकता है, तो सबसे क्लोज जो आंसर के सबसे क्लोज होगा उससे ऑप्शन पे आप लोग टिक करके आएंगे। तो फिर यहाँ पर सही ऑप्शन होगा option B 260 BC। Who was defeated by Chandragupta Maurya in the bank was defeated by Chandragupta Maurya in the banks of Sindhu? Option A है अलेक्जेंडर, ऑप्शन बी है seleucus nikator, ऑप्शन सी है वीरभद्र या फिर ऑप्शन डी है धनानंद। सिंधु के तट में chandragupta maurya ने किसे हराया है? ऑप्शन ए है अलेक्जेंडर, ऑप्शन बी है seleucus nikator, ऑप्शन सी है वीरभद्रा या फिर ऑप्शन डी है धनानंदा। तो इसका आंसर देखने से पहले कुछ हिस्ट्री देख लेते हैं। अलेक्जेंडर की बात की जाए तो ये है आपके अलेक्जेंडर द ग्रेट। ये चाहते थे कि इंडिया के ऊपर ये राज करे और इंडिया पूरा जीत ले, इसलिए उन्होंने इंडिया में आने का स्टार्ट किया था और आस्ते आस्ते कंट्रोल करना स्टार्ट किया था। तब उनका लड़ाई पंजाब के राजा पोरस के साथ हो गई थी और पोरस के साथ जो लड़ाई हुई थी उनकी, उसे कहा जाता है बैटल ऑफ हाइडस्पस, इसे कहा जाता है बैटल ऑफ हाइडेस्पस। इसमें अलेक्जेंडर द ग्रेट को बहुत मुश्किल से पोरस को हराया था और ये लड़ाई जीत लिया था। इसके बाद अलेक्जेंडर ने डिसाइड किया वो इंडिया में और आगे नहीं बढ़ेंगे और वहीं से वापस चले जाएंगे। इसका मेनली आपका दो रीज़न था। पहला तो ये था कि पोरस ने अपने आर्मी में एलिफेंट्स को यूज़ किया था। इससे पहले आपके अलेक्जेंडर ने कभी नहीं देखा था इतना बड़ा कोई जानवर है जो कि आपके लड़ाई में इंक्लूड रहता है। आप समझ सकते हैं कोई भी लड़ाई होता है तो उसमें छोटे से छोटा चेंज से भी बहुत इफेक्ट पड़ता है। तो अलेक्जेंडर ने ये समझा कि पोरस के पास जब हाथी है तब दूसरे जितने भारत के राजा है उनके पास भी हाथी होगा, और वो हाथी के साथ लड़ाई करने के लिए तैयार नहीं थे।
दूसरा अगर कारण देखा जाए तो दूसरा कारण है अलेक्जेंडर की जो आर्मी थी वो नहीं चाहती थी और लड़ाई करने के लिए, और जो वेदर कंडीशन था इंडिया में वो भी काफ़ी डिफरेंट था, इसलिए वो वापस भी जाना चाहते थे। इसलिए अलेक्जेंडर ने द ग्रेट ने डिसाइड किया कि वो इंडिया में और आगे नहीं बढ़ेंगे और अपने कंट्री वापस चले जाएंगे। जब वो अपने कंट्री वापस जाने वाले थे तब उन्होंने अपने एक मिनिस्टर को, जो कि है आपका seleucus nikator, उसे कहा था कि इंडिया में जो जो रीजन मैंने कवर कर लिया, जो जो मेरे कंट्रोल में है उसका देखभाल तुम रखो। तो seleucus nikator वहाँ पर राजा बन गए थे। इधर अगर देखा जाए mauryan empire में, mauryan empire में आपके धनानंद को हरा के नंदा डायनेस्टी खत्म करने के बाद chandragupta maurya राजा बन गए थे। तो chandragupta maurya को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आया कि दूसरा कोई विदेशी राजा भारत पे रा, राज करेगा, इसलिए उसने seleucus nikator पे आक्रमण कर दिया और seleucus nikator को हरा दिया। तो who was defeated by Chandragupta Maurya in the banks of Sindhu? Option B होगा आपका seleucus nikator. Who earned the title Aritra Ghata? Option A है आपका bindusara, ऑप्शन बी है अशोका, ऑप्शन सी है chandragupta maurya या फिर ऑप्शन डी है श्रीगुप्ता। तो अरित्र घाटा ये टाइटल किसको मिला था? ऑप्शन ए है आपका bindusara, ऑप्शन बी है आपका अशोका, ऑप्शन सी है आपका chandragupta maurya या फिर ऑप्शन डी है आपका श्रीगुप्ता। तो फिर इसका अगर सही आंसर देखा जाए तो फिर सही आंसर होगा ऑप्शन ए bindusara. bindusara को टाइटल मिला था अरित्र घाटा, जिसका मतलब होता है आपका किलर ऑफ द एनिमीज। तो उन्हें ये टाइटल मिला था अरित्र घाटा। और अगर ग्रीक स्कॉलर्स की बात मानी जाए, ग्रीक जो स्कॉलर होते थे जिन्होंने उनके ऊपर किताब लिखा था, उन्होंने उनको टाइटल दिया था अमृतो चेटस। सॉरी, अमृतो चेटस नहीं होगा, मैं भी यहाँ पर कंफ्यूज हो गया। यहाँ पर टाइटल उनको मिला था अमृत चेटस, तो उनको टाइटल मिला गया था ग्रीक के तरफ से अमृत चेटस, क्योंकि उन्हें अरित्र घाटा बोलने में ग्रीक को मतलब तकलीफ होता था, इसलिए स्कॉलर्स ने उनको जो नाम दिया था वो था अमृत चेटस।
Indica was written in which language? Option A है आपका ग्रीक, ऑप्शन बी है आपका संस्कृत, ऑप्शन सी है पाली या फिर ऑप्शन डी है पर्शियन। इंडिका किस भाषा में लिखी गई है? ऑप्शन ए है आपका ग्रीक, ऑप्शन बी है संस्कृत, ऑप्शन सी है पाली, ऑप्शन डी है पर्शियन। तो फिर इंडिका लिखा गया था आपके megasthenese के द्वारा, megasthenese के द्वारा। और megasthenese कहाँ से आए थे? तो megasthenese आपके एम्बेसडर थे जो कि भेजे गए थे to the court of chandragupta maurya। और उससे किसने भेजा था? तो फिर उनको भेजा था आपके seleucus nikator ने। जब chandragupta maurya ने आपके seleucus nikator को हरा दिया, उसके बाद seleucus nikator ने अपने राजदूत जो कि है megasthenese उसको भेजा था। और megasthenese ने उनकी कोर्ट में जाके एक किताब लिखा था इंडिका। तो इंडिका कौन से लैंग्वेज में है? तो फिर option A Greek. The division of Mauryan society into seven classes was particularly mentioned in. Option A है कौटिल्य's अर्थशास्त्र, ऑप्शन बी है अशोका एडिक्ट, ऑप्शन सी है द पुराणास या फिर ऑप्शन डी है द इंडिका ऑफ megasthenese. मौर्यकालीन समाज के साथ वर्गों का विभाजन विशेष रूप से किया गया था। ऑप्शन ए है कौटिल्य अर्थशास्त्र, ऑप्शन बी है अशोका एडिक्ट, ऑप्शन सी है द पुराणास, ऑप्शन डी है द इंडिका ऑफ megasthenese. इसका सही आंसर होगा option D the Indica of Megasthenes. अगर chandragupta maurya के टाइम पे या फिर मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में हम लोग को जो सबसे ज़्यादा आइडिया मिलता है वो आपके कौटिल्य अर्थशास्त्र और इंडिका ऑफ megasthenese से मिलता है। पर इन दोनों विद्वान ने जो किताब लिखे थे उनमें कुछ डिफरेंस था। अब वो डिफरेंस देख लेंगे। एक थे आपके Chanakya, दूसरे थे आपके megasthenese. अगर Chanakya के बारे में बात की जाए तो Chanakya आपके इंडिया में ही पैदा हुए थे और इंडिया में सब कुछ उन्होंने देखा था, और megasthenese आपके ग्रीस के थे। तो उन्होंने जो किताब लिखा था वो through the perspective of which country they were born in. अगर Chanakya की बात की जाए, Chanakya ने लिखा था कि इंडिया में आपका वर्णा सिस्टम फॉलो किया जाता है। वर्णा सिस्टम वही है जिसमें आपका सोसाइटी को चार हिस्से में डिवाइड कर दिया जाता है, जो कि है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो फोर सिस्टम में डिवाइडेड है।
पर अगर megasthenese की किताब इंडिका को देखा जाए तो उन्होंने ये कहा था कि इंडियन सोसाइटी जो है वो सात सिस्टम में डिवाइडेड है। इसको छोड़ के भी Chanakya ने ये भी लिखा था कि इंडिया में आपका स्लेवरी सिस्टम चलता है, मतलब इंडिया में स्लेवरी सिस्टम स्टार्ट हो गया था। पर आपके megasthenese ने ये लिखा था कि इंडिया में नो स्लेवरी है। तो आप ये समझ सकते हैं megasthenese जो ग्रीस में रहते थे वहाँ पर उन्होंने देखा था कि स्लेव का और भी बुरा हालत होता है, तो वो सोचते थे कि यहाँ पर जो स्लेव्स है वो स्लेव नहीं है और ऐसे ही लोग हैं। तो इसलिए कुछ मेजर चेंजेस है, जैसे कि आपके Chanakya ने लिखा था फोर्थ सिस्टम में डिवाइडेड है सोसाइटी, megasthenese ने लिखा था सेवन सिस्टम में डिवाइडेड है। Chanakya ने लिखा था स्लेवरी एग्जिस्ट करता है और megasthenese ने लिखा था कोई भी स्लेवरी एग्जिस्ट नहीं करता है। ये कुछ मेजर डिफरेंसेस है between the books of Chanakya and Megasthenes. The central or the main point of Ashoka's Dhamma was option A loyalty to the king, option B peace and non-violence, option C respect to the elders, option D religious tolerance. Ashoka के धर्म के केंद्र या फिर मुख्य बिंदु था option A loyalty to the king, option B respect and non violence, sorry option B peace and non violence, option C respect to elders, option D religious tolerance. तो सही आंसर होगा आपका option B peace and non violence. Who deciphered Ashokan inscription? Option A है आपका जेम्स प्रिंसेप, ऑप्शन बी है आपका S R Rao, option C है एम व्हीलर या फिर ऑप्शन डी है अदर। सबसे पहले अशोकन जो इंस्क्रिप्शन है उसे किसने समझा था? ऑप्शन ए है आपका जेम्स प्रिंसेप, ऑप्शन बी है S R Rao, option C है एम व्हीलर, ऑप्शन डी है अदर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जेम्स प्रिंसेप। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आप लिख लीजिए। जो रॉक एडिक्ट्स थे उन्हें सबसे पहले किसने पढ़ा था? तो वो पढ़ा था आपके जेम्स प्रिंसेप ने। और कौन से साल में समझा था उन्होंने? तो फिर 1873। जितने भी रॉक एडिक्ट्स मिले थे वो मेजरली तीन जगहों में मिले थे, इंडिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में। तो इसमें डिफरेंट लैंग्वेजेस यूज़ किए गए थे। वो डिफरेंट लैंग्वेजेस क्या है एक बार देख लेंगे। इंडिया में जितने भी मिले थे सब आपके थे ब्राह्मी लैंग्वेज में। अगर पाकिस्तान की बात की जाए, पाकिस्तान के साइड में जो भी मिला था वो सब था आपके खरोष्ठी लैंग्वेज में। और अफगानिस्तान के साइड में जितने रॉक एडिक्ट मिले थे वो सब थे आपके ग्रीक लैंग्वेज में और अरमाइक लैंग्वेज में।
The third council of Buddhism held in, option A है आपका 247 बीसी, ऑप्शन बी है आपका 250 बीसी, ऑप्शन सी है आपका 260 बीसी या फिर ऑप्शन डी है आपका 270 बीसी। डैश में आयोजित बौद्ध धर्म की तीसरी परिषद, ऑप्शन ए है आपका 247 बीसी, ऑप्शन बी है आपका 250 बीसी, ऑप्शन सी है आपका 260 बीसी या फिर ऑप्शन डी है आपका 270 बीसी। तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन ए 247 बीसी। 247 बीसी में थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था। तो ये किसने करवाया था? तो ये करवाया था आपके अशोका ने। और ये बुद्धिस्ट काउंसिल के हेड कौन थे? तो इसके हेड थे आपके मोगली पुट्टिस। और ये थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पर करवाया गया था? तो ये करवाया गया था आपके उनकी कैपिटल पाटलिपुत्र में। और ये इम्पोर्टेंस क्या है, मतलब इम्पोर्टेंट क्या हुआ था थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में? तो ये थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में आपका लिखा गया था अभिधम्म पिटक। तो जितने बुद्धिस्ट काउंसिल होते थे कोई ना कोई राजा करवाते थे। और थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल कौन से राजा ने करवाया था? तो फिर करवाया था अशोका ने। और आप समझ रहे बुद्धिस्ट काउंसिल मतलब जितने बुद्धिस्ट के ज्ञानी लोग होते थे वो आके बुद्धिज्म के धर्म पे चर्चा करते थे। तो इसका एक चर्चा करने का एक हेड होते थे जो कि यहाँ पर थे थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में आपके मोगली पुट्टिस। और ये कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था आपके पाटलिपुत्र में। अगर इसका इम्पोर्टेंस देखा जाए थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में क्या इम्पोर्टेंट हुआ था, तो यहाँ पर लिखा गया था आपका अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक क्या है? गौतम बुद्ध का जो भी उनका टीचिंग है वो सब आपके स्टोरी के थ्रू बताया गया है। वही किताब है आपका Abhidhamma Pitaka. Which was the famous education center of the Mauryan period? Option A है वाराणसी, ऑप्शन बी है तक्षशिला, ऑप्शन बी है, ऑप्शन सी है पाटलिपुत्र या फिर ऑप्शन डी है नालंदा। मौर्य काल के परिषद प्रसिद्ध शिक्षा केंद्र कौन सा था? ऑप्शन ए है वाराणसी, ऑप्शन बी है तक्षशिला, ऑप्शन सी है पाटलिपुत्र या फिर ऑप्शन डी है नालंदा। तो फिर इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी तक्षशिला। तक्षशिला अगर देखा जाए तो फिर कहाँ का कैपिटल था? तो फिर ये कैपिटल था आपके गांधार के। गांधार का कैपिटल जो था तक्षशिला, वो था सबसे important educational centre.
Who of the following was the contemporary of Alexander the Great? Option A है chandragupta maurya, ऑप्शन बी है पुष्यमित्र शुंगा, ऑप्शन सी है bindusara, ऑप्शन डी है अशोका। निम्नलिखित में से कौन सिकंदर महान का समकालीन था? ऑप्शन ए है chandragupta maurya, ऑप्शन बी है पुष्यमित्र, ऑप्शन सी है bindusara, ऑप्शन डी है अशोका। तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका option A chandragupta maurya. In which of the following inscription Ashoka made his famous declaration, All men are my children? Option A Minor Rock Edict, option B Pillar Edict, option C Lumbini Pillar Edict, option D Separate Kalinga Rock Edict. निम्नलिखित में से किस शिलालेख में अशोका ने अपने प्रसिद्ध घोषणा की, सभी मेरे बच्चे हैं? Option A Minor Rock Edict Ahura, option B Pillar Edict 7, option C Lumbini Pillar Edict या फिर option D Separate Kalinga Rock Edict 1। तो इसका सही आंसर होगा Separate Kalinga Rock Edict 1। Which of the following ancient kings had appointed Dhamma Mahamattas? Option A है अशोका, ऑप्शन बी है chandragupta maurya, ऑप्शन सी है कनिष्का, ऑप्शन डी है चंद्रगुप्त टू। निम्नलिखित में से किस प्राचीन भारतीय राजा ने धम्म महामता नियुक्त किया था? ऑप्शन ए है अशोका, ऑप्शन बी है chandragupta maurya, ऑप्शन सी है कनिष्का, ऑप्शन डी है चंद्रगुप्त टू। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अशोका। अगर धम्मा महामातस की बात की जाए तो ये कौन थे? ये थे जो पूरे अशोका के रीजन में धम्म के बारे में सबको सिखाते थे, धम्म के बारे में ज्ञान देते थे, वही थे आपके धम्म महामतास। अगर इनकी अपॉइंटमेंट की बात बारे में बात की जाए तो फिफ्थ रॉक एडिक्ट जो है, रॉक एडिक्ट उसमें लिखा गया है about the appointment of Dhamma Mahamattas by Ashoka. तो आज का वीडियो यहीं तक था। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इससे मुझे काफ़ी सपोर्ट मिलता है। थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए और मिलेंगे अगले वीडियो में।